तो शबी साथियों को प्यारों रहे रोसकार जहिंद करता है अज की क्लास को पनोग शुरूर। कैसे आप सब्सक्राइब लोग उम्मिद करता हूं ठीक होंगे अच्छे होंगे मस्त होंगे श्वस्त हों। कि उपने बात चल रही थी मारवाड राजमस के अंदर अपन लोग उन्हों पढ़ा कहां से लेखे अपने सुरुवात की राव सिहा से चलते चलते पन लोग राव सूजा तक पहुंच गे और राव सूजा में पन ने देखा कि राव सूजा की पुत्तर थे राव बागा पोता शासक बनता और वो कुन था राव गांगा अपन सीथा सीथा प्रशन बनेगा कि राव गांगा का अब कब से लेके कब तक रहा तो आप बढ़ाएंगे 1515 स्वी से लेके 1531 सीधा याद रखना है राव गांगा का साशनकाल कब से लेके कब तक रहा 1515 से लेके 1531 उसके बाद नेक्स्ट फिर पर्शन मनें सब दिख रहा होगा आपको साय बिल्कुल अच्छा दिख रहा है ना चलने आप 1515 से लेके 1531 तक रहांगा का साशन रहता है यहां एक बात याद रखनी है कि राव सूजा के पौत्र राव सूजा के पौत्र वे राव बागा के पुत्र थे आतम में साथ बेठाना आपको कि जब मारवाड के इंदर गांगा थे उस समय मेवाड में को न थे शांगा यानि याद रखना है मारवाड में गांगा मेवाड में सांगा तो याद रखेंगे साथियों राणा सांगा के अपन मत कर रहे हैं यह यहां पर मेवाड है और यह युचत्वा के रणंनिती के तहहररा न भारत के अंदर प्रवयस कर रहें देने का अपना पूरा प्रियास किया था लेकिन विफल हो पाए कोई दिकत नहीं यहां याद रगना है जब मेवाड के इंदर कौन था मेवाड में सांगा तो मारवाड में कौन गांगा और जब इतनों बात आती है कि सांगा जो थे इन सांगा के समय एक युद्ध लड़ा गया था जिसे युद्ध का नामता खानवा का युद्ध और उस खानवा के युद्ध की विस्तार से चर्चा में जब राणा सांगा पढ़ूँगा पढ़ाओं आपको उस समय करूँगा आपको इतना ही याद रगना है कि खानवा के युद्ध में राणा सांगा ने सेनिक सहायता संगांगा ने अपनी सहाइता भेजी थी याद रखना है कि घानवा के युद्ध में सांगा की सहाइता की और पुत्रमालदेव के नित्रत्वा में मरवाड की तरफ से सेना जो थी वो भेजी या फिर अपन कह सकते हैं सेनिक सहाइता की तो याद रखें यहां गांगा और यहां कौन सामा अब देखी का मित्रों नेक्स्ट जो बात बनेगी वहां मैं पॉइंट के रूप में लिख देता राणा सांगा की सहाइता राणा सांगा की सहाइता ये बात सबसे मैं तो पुन याद रखेंगे असके बाल मित्रों नेक्स्ट बात याद रखनी है इन्हों ने आपके जालोर के उपर भी चढ़ाई की इस समय राजस्थान में मुस्लिम सत्ता के दो केंदर थे यान मैं यूं कर सकता हूँ मुस्लिम सत्ता के मुस्लिम सत्ता के दो केंदरों पर आकरमन नमबर एक केंदर कुन सा था? नमबर एक केंदर था जालोर जालोर के उपर कौन था? जालोर पे था सिकंदर खाँ दूसरा जो केंदर था मित्रों वो था नागोर नागोर पे जो वेक्ति था वो था दोलत खां और इन दोनों ही जगा आकर्मन किया जाता है और पहले जालोर पर आकर्मन किया जाता है तो सिकंदर खां है अब वो क्या करता है अब वो धन देकर के मारवाड की सेना को बेश दे इसे ही वह मंद्र वगची याद रखेगा मित्रम यां परशन आजै कि इनके समय में है गंग स्याम मंदिर गंग स्याम मंदिर आअ ओर गंग स्याम मंदिर में मूर्ती वह वी यद रखना difet स्याम मंदिर गांगे लाव तालाव गंग स्याम मंदिर गांगे लाव तालाव और एक गंग अबाववणी वैस यह तीन चीजें यहाद रख लिए एक गंग स्याम मंदिर एक गांगे लाव तालाव और एक गंगा बाववणी यह सारी की सारी बातें किसके गांगा अब इति चरण इस पर्स करने के बाहने नीचे जुकता है और जो जरोका था उस जरोके में राव गांगा बेठे वेते टांग पकड़के और सीधा धकेल देता है मेहल के ऊपर से जब नीचे आते हैं राव गांगा तो नीचे गिरने से उनकी मरत्य हो जाती है और राव मालदेव है अब वो राजगदी पे बेड़ चाते हैं याद रखेंगे मारवाड के इंदर दो पित्रहंता सासक होने ये भी पहले पित्रहंता सासक की में बात कर रहा हूं अलग अलग जगे अलग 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 जब गंगा का पुत्र कोन है और मालदेव के द्वारा महल के इंदर जरोखेवे बेटे थे और राव मालदेव आकरी और पेर पकड़ के नीचे धकेल देता है अफिम के रसे में थे ध्यान दिया नहीं और नीचे गिरने से उनकी मौत हो जाती है उस प्रकार याद रखिएगा कि मारवाण के इंदर जो पहला पित्रहंता सासक है वो किसे कहा जाता है तो आपका उत्तर बनेगा राव मालदेव को मारवाण का पहला पित्रहंता सासक कहा जाता है याद रखना है राव मालदेव को मारवाड का पर्थम पित्र हंता सासर कहा जाते हैं इसका आप स्क्रिम सोट लीजिए फिर चलते हैं अपन आगे साबस चलें चलते हैं अब मित्रों गंग स्याम मंदिर गंगे लाव तालाप गंगा बावडी यह याद रखना है जालोर और नागोर पे अभियान 1527 के खानवा युद्ध में राणा जो सांगा थे उन राणा सांगा की की जाती है सहाइता अब साथियों नेक्स्ट बात आप कुछ याद रखनी है राव गांगा के बाद में अब कोन आते हैं अब आते हैं राव माल देव पहली बात राव माल देव का सासनकाल कब से लखे कब तो कहीं सेगा आपको 1532 मिलेगा लेकिन 31 से याद रखना है 1532 में इनका राज्य भी से खुआ था गुर्जी 32 में क्यों होगा 31 के इंदर पिता की हत्या की तब जाके इनका जो माहोल था वो खराब हो रखाता यहां और मैं बात बदा दू आपको राज्या भी सेख भी इनका जोत्पूर में नहीं होता है राज्या भी सेख 1532 के अंदर ये सोज़त पाली के अंदर होता है आप कहेंगे जोत्पूर में क्यों नहीं क्योंकि जोद्पुर में पिता की हत्या वाला जो माहूल था वो गरमाया हुआ था इसलिए इनका राज्य विसेट शोजित पाले में होता है पहला पहला तू पाधिया बाद में लिखेंगे पर पहला जो गलत काम क्या वो ही उपाधि देदत हैं कि याद रखेंगे मारवाड का मारवाड का पर्थम मिश्च पित्र हंता शाशक पित्र हंता शासक ये बात याद रखनी मारवाड का पर्थम पित्रहंता सासक है ये किसे कहा जाता है तो मित्रों आपका उत्तर बनेगा मारवाड का पर्थम पित्रहंता सासक ये राव मालदेव को कहा जाता है आगे एक ओर आएगा उसकी चर्चापन आगे कर लें इसके बाद नेक्स्ट अलग अलग इतियासकारों ने अलग-अपन किए लोगों ने अलग-अलग नामों से पुकाया है कि पहला कहा जाता है माल्देव को हस्मत वाला शासक परसर बन सकता है मित्रों हस्मत वाला शासर ये उपाधी मालदेव को किसने याद रखेंगे फार्सी जो इतिहासकार है उस सारे के सारे क्या कहते हैं वो सारे के सारे कहते हैं हस्मत वाला शासक परसन आ सकता है कि हस्मत वाला शासक कौन कहते हैं फार्सी इत काता है परसन आएगा महां पूरुशार्थी राजकुमार महां पूरुशार्थी राजकुमारं आए एपाधी किसने मित्रों याद रखेंगे महान पुर्शार्थी राजकुमार ये कहने वाला बंदा कौन था ये था बंदा यूनी उसके बाद में फिर आगे चले आगे चले एक उरकतन आता है कि भारत का भारत का एकमात्र सक्ति शाली शासक ये जो उपादी है ये कौन देत है मैं तो याद रखेंगा भारत का एकमात्र सक्ति शाली शासक ये उपादी किसके दुवारा दी जाती है किसको दी जाती है ये बात याद रखनी है ये उपाधी राव मालदेव को दी जाती है और देने वाला कौन था फरिस्ता यानि राव मालदेव के बारे में फरिस्ता का क्या मत्था कि ये भारत का एक मत्र आपका सक्ति शालिश आ सके उसके बाद में तो नेक्स्ट इने ही कहा जाता है हेंदू बादसा परशन आ सकता है कि मारवाड के कि सासक को हेंदू बादसा कहा जाता है राव मालदेव उसके बाद में नेक्स्ट परशन आ सकता है मारवाड का योग्य वे प्रतापी सासक मारवाड का योग्य वे प्रतापी सासक अलाकि प्रतापी सासक की बात आती है कि जिसका प्रताप रहा हो वो राव चंदर सेन भी है लेकिन चंदर सेन से पहले उनके पिता राव मालदेव को कहा जाता है मारवाड का योग्य वे प्रतापी सासक उसके समय में भी खूब फली खूब बड़ी लेकिन याद रखेंगे जस्वन सिंग से पहले मारवाड की चित्र सेली का मारवाण की चित्र सेली का स्वर्ण काल जो कहा जाता है वित्रों ये किसे कहा जाता है तो याद रखीगा मारवाण की चित्र सेली का जो स्वर्ण काल है ये कहा जाता है राव मालदेव के काल को ये तो राव मालदेव के जो महट्टूपूर्ण नाम है उपनाम है उनसे याद रखीएगा राव माल्देव को creamy मारवार का प्रृत्र याद रखीएगा вопрос मतवाला राजा इस tabla या यहां कई स्टूडेंस आप जैसे घच्छा घजातuis है और वो क्या कर देते हैं वो कर देते हैं यहां पर रावचंदर-सra está चंदा से नहीं है हस्मत वाला राजया राओ महान पुर्शार्थी राजकुमार ये भी माल देव एक मत्र सक्ति शाली शासर की फृस्ता ने कहा हिंदू बात्सा मारवाड का योग्यव फरतापी शासर और मारवाड की चितर सेली का सुवर्मकान इसका फटाक से स्क्रीन सोट फिर चलते हुं आग sós चले चलते हैं पर सब्सक्राइबन और नेक्स्त चोपात है नेक्स्ट प्रशन और कोण से कान मी पढ़ती उसके बार में प्रलोंग चर्चा करते हैं याद रखियेगा साथिं राव मालदेव से प्रशन बनता हैं की राणी वेसे तो इनके 25 राणिया थी 25 राणिया थी 12 पूत्र थे लेकिन इन रानियों में एक राणी थी जिसका नाम था राणी उमादे याद रखना है यह इतिहास में जानी जाती है मित्रों रूठी रानी के नम से पुर्शन आसकता है मुगल इतिहास की बात नहीं कर रहां वहाँ एक रूठी रानी आईगी लेगिन यहां पन राजस्तान की इतिहास की बात कर रहे हैं और मारवाण के सासकूं की बात कर रहे हैं इस पेसल जो राजस्तान का इतियास राव परशनल इतियास उसमें जो रूपी रानी है वो कहा जाता है किसे रानी उमादे को अब याद रखना है रानी उमादे ठीक हो रानी उमादे यह आपका राव लून करण की पुत्री थी र याद रखिएगा इतिहास इसे रूठी राने के नाम से जन्द है अब इसकी कहनियां क्या बनती हैं वो देखिएगा ये रहा अपने ये जेसल मेर है ये मारवाड है ये जमेर है याद रखिएगा ये जमेर ये मारवाड ये जेसल मेर है पहले तो दोरों की साधियां होती है इधर से रानी हुआ देखिएग इधर से कौन आपका माल देखिएग साधी होने के बाद में पहले ही दिन पता नहीं क्यान बन हुई किसी बात को लेकर के मालदेव और राणी उमादे के बीच में मनमुटाव हो गया और जब इस राणी उमादे और मालदेव के बीच जो मनमुटाव चल रहा था इस मनमुटाव की खबर जब मिलती है लून करण को तो लून करण चाहता है कि इस मालदेव को ख़दम करवाने का पूरा प्लान तयार कर ले इधर से जब पता चलता है लून करण की पतनी को बोले तो मालदेव की शासु मागो कि तेरे को मरवाने का पूरा प्लान चल रहा है वो बात पहुँचा देती है किसे वो बात पहुँचा देती है राव मालदेव कौन राव मालदेव है उसके पास ये बात है मालदेव की शासू लून करण की पतनी उमादे की मा पहुँचा देती है और वहाँ जाने के बाद जो बात पहले से विगड़ी हुई थी उमादे और मालदेव के बिच में उस बात ने अब बहुत ज्यादा जोर पकड़ लिया और अब यहां रानी है अब वो और ज्यादा रुठ जाती है और उठने के बाद राने, यहां से कहा चली जाती है, अजमेर के कौन से गड़ में, तारा गड़ में, याद इतना ही रखना है, अजमेर के कौन से गड़ में, तारा गड़ में, कौन गई, उमादे गई, उमादे यहां से रूठ के कहा चली जाती है, तारा गड़ में, चली चलिए नशा उत्रा उत्रा तो देखा कि जाता है रानी को मनाता है और मना के वापस ले आता है केसे जैसे करके ले आा जैसे ही राणी मारवार्वाड़ में पहुंचने वाली थी मालदेव की अन्य रानियों को पता चलता है तो मालदेव की रानियों ने क्वित्ति को गुला है जो रानियों का इसपेशल था उसका नाम था आस सिंग या नाम था आस सिंग यह इसर दास मालदेव ने तो वेजा इसरा जा रानियों लेके आ जा इसरो गयो रूठेडी रानियों कटी तारा गिडमी मालदेव के गरेओ इसर दास ने वेजो इसरा जा रानियों लिया इसरों किया जिया मनार लियायो इसरों मनार लियायो जो रानियां बुलाई एमर्जेंसी आपात कालें मिटिंग कि उमाद यार विए उमाद यार ये तो सारी राणी एक हुगी और आसियान बुले आसिया इन्ने भरे आसिया बॉल लो सा उले कांगर राणी ये जखी आपड़े राज में लम नहीं आजिचे कहां जया मिन गोड़ी देगा आसियो गयो एठ्यां पु के जा पुले वृगए राणी मुलाकात करें के चानष परश्वानी साहिवा को हो है है hiç आधी आधी एक बात है किया मानर रखे तो वाइद ना निभै एक खंबू दो ठाण के वाधकी मान रखै तू पीम तज जह मानराखणцен तू पियाने चोडे मान रखे तो पीम तज पीम रखे तज मान अगर पियो राखन तो स्वाभी मान चोड़ दे दो दो वाइद ना निभय है एक खंबू दो ठाण जाए एक खंबा के एक खुंटा के दो ठान को नहीं हो सके बैया दो दो वादा को निप सके रानी का स्वाभी मान जाग जाता है रानी वापस से चली जाती है कहां पे तारागड की तरफ और यहां से तारागड की तरफ फिर आपका इधर गाओं में रहते हैं पहुत सारे गा माल्देव की मर्द्व होती है उसके बाद में माल्देव की किसे निशानी को ले करके और वो महासती हो जाती है याद इतना ही रखना है उमादे जो है वो लास्ट में अपने दतक पुत्र बोले तो खुद का पुत्र नहीं था उसका खुद का तो होना ही कहा से तार उठकी च जबकि आज सिंग को किस ने भेजा रादियों ने भेजा इतना है अब यह होगी रादियों की बाते स्क्रीन सोट लेगी जी इसका फिर चलते हैं आगे चलते हैं अब नेक्स्ट बात और क्या होगी देखिए अब अपन इनकी परमुक परमुक जो विजय भ्यानूं की चर्च भाद्रा जोन विजय वीरा स्वामी नाम का एक विक्ति था उसके पास भाद्रा जोन का किला था अब यहां पर आउमाल्देव आकर्मन करता है और आकर्मन करके और इसकेले को अपने पास लेए था इसी समय याद रखना है 1532 में मेवाड़ पर बहादूर्श्या काकरमन WHO राह्ममल्देव द्वारा शहायता प्रदान करने पाकर्मन व्न्य miracle मालदेव द्वारा क्या करना सहहायता प्रदान करना यानि बाहदूर सा जंक मेवाड़ प्राकरमन करता है तो अकरमन के समय राव मृल देव सा है बाहदूर् वहरो आपको मेवाड़ो साहिति तो से प्रकार मेंटोर्फ सहा के समय देदी उसके वाल में तो नेक्षत याद रखने उसके बार एक स्याद रखें 1533 पंद्रासो तेतीस में नागोर पे आत्रमन करते हैं और यहां एक युद्ध होता है हीराबाडी का यूथ हीराबाडी का यूथ कहां लड़ा गया नागोर में किसके साथ लड़ा गया भाईसा ये लड़ा गया दोलत खां राव मालदेव वह दोलत्खाँ के मध्य hockey चान माल देव ऑर दोलत्खाँ के मध्य लड़ागें je कि याद रखना जीट किसकी होगी जीट दोलत्खाँ की नहीं होगी जीट हो इसा इस Natika नाम आता है दोलत खा a जीसे पन पढ़ता है ना राम प्रशार राम प्रशार टाब जी पढ़एंगे मेवार करती हासा साइगा जय था B आटी यहां यह याद रगर हीरा बाड़ी का जैसे जीत वीरम मांगलियत को वीरम मांगलियोत को वहां का सुभेदार कर दते हैं कोई खास बात नहीं प्रशन नहीं है इसके बाद एक्स्ट याद रखना है 1533 के बाद में 1535 मेरता विजे यानि जो मेरता के उपर जिस वीरम देव का सासंद उस वीरम देव को हराते हैं और मेरता को अपने दिकार चेत्र में लेते हैं याद रखेंगे मेरता विजे की बाद तब की थी 1535 की थी 1533 में हीरा बाड़ी के 1532 में भाद राजोल के विजे तभी तो कहा जाता है हस्मत वाला राजा तभी तो कहा जाता है महान पुर्शार्थी राज कुमार तभी तो कहा जाता है एक मात्र सक्ति शालिस आसे तभी कह जाता है नहीं से थोड़ी कहा जाएगा उसके बाद याद रखेंगे 1538 में 1538 में याद रखना है सिवाणा कि सिवाणा विजे कि यहां के राजन थे डूंगर सिंग उनको हराके और सिवाणा जो द्रूख था उसके उप्रदिकार कर ले सिवाणा को को भी कहा जाता है मारवाड के राजाओं की आपात कालिन रास दहन है संकत न को कहा जाता याद रखनी है जूप लेपन करेंगे एक बार इसका इस्क्रेंस ओट लीजिए फिर चलता है कि पाहे बासा हे बाका यूद साबस लेपा इसक्रेंस ओट इसका चलेंगा आगे चलते हैं सिवाना वीजे मेरता वीजे अब आएगे दो मैक्तों पुण यूद्ध और दोना ही आपको ध्राम दे हैं सात्यों गोर कीजिएगा यहां अपने बारत की एक बार फिर से देखीएगा यह मारवाड है का और यह भीकानेट है एक ऐ प्रांथ से गय के यहां कि अपने देखा थे देर जोदा थे सिंदा के पुत्र थे अंपुत्रों में राव भी का चले जाते हैं भीकानेट था यह भीटात रिखे आपकेमेर लेकिन अन्भन है बदात प्निघस शंधूँ अम मारवांड और भीकानेर में कोन भाई साथ राव मालदेड़很好 अधिकानेर में इस समय कोन है रावजेटसी के अब यहां राव मालदेड़ रावजेटसी के बीच में एक यूद्थ होता है और इतिहास में इस युद्र को कहते हैं पाहेवा साहेवा का युद्र का बलडा गया कि 1541 कई भुक में आपको 1542 भी मिलेगा याद 1541 रखना है 1541 में कौन सा युद्र पाहेवा साहेवा का किस किस के बीच लडा जाता है राव मालदेव एवा किसके बीच रावजेट सी आब याद रखे राव मालदेव और इसमें जीत किसकी होती है राव मालदेव के सेना पती थे जिनका नाम था जेता और कूपा जेता और कूपा के नित्तर तो मैं युद्द लड़ा गया इधर राव जेची का भी सेना पती था जिसका नाम था नागराज नागराज के माध्यम से सूचना राव जेची कहां तक सेरसा सूरी तक भी पहुंचाता है अब आप कहेंगे बीच में सेरसा सूरी कहां से आगे क्योंकि इस समय दिल्ली की सक्ता पे 1541 में सेरसा सूरी बेठा हुआ था याद रखने हैं साथी में इस समय दिल्ली की सक्ता पे क आगे किया बनेगे राव जेटसी है उसकी क्या हो जाती हाल और राव जेटसी हो जाता है यहां पे खतम अब बिकानेर की गद्दी पे कोन बेठेगा राव जेटसी का जो पुत्र है जिसका नाम राव कल्यानमल अब आप मुझे एक बात बता दे राव कल्यानमल और राव मालदित क्या इन दोनों के बीच में भाईचारा बढ़ेगा नहीं वे बापको मार दिया आपका आएगा भाईचारा घदम भाईचारा जेजा तूम वेसम में अब दोनों के बीच ठन जाती है और किस प्रकार से दोनों एक दूसरे के विरोधी बन जाते हैं और केसे दूसराइगी वेत्ति आके फाइदा उठा ले जाता है यहाँ तक कोई दिकत नहीं पाहेबह साहेबह काईद किस किस के बीच रड़ा गया इतना ही रखना है अम इत्रों आगे किस प्रकार कहानिया वंति देखिए यह दिल्ली कि यह बीकाने यह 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 मारवाड कि दिल्ली की सत्ता में दो लोग याद रखने है कि हुमाईू गंद्रह सो तीस से पंद्रह सोच पन अ उसके साथ है सेर्सासूरी है जिसे पंद्रह सो चालीश से पंद्रह सो पैंतारीस बीच में आ गएगा बीच में आगें हुँगा यूद्ट पांसा सर भारी राथ अब इत्तनों इस समय दिल्ली की गद्धी पे कौन बेठा था इस समय दिल्ली की गद्धी पे बेठा था सेर सासूर हुमायु था वो दर्दर की ठोकरें खा रहा था और इसकी बारे में तो हुमायु के बारे में तो लेनपुल लिखता है dardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardardar मालदीवी ने सोचा है हुमायू के बाद में नंबर अपना भी आ सकता है, तो मालदेवटु घुंफ के पास शहायता करने का परस्ता विजवाद है हुमाय को सहर स्विकार करिए तो उसको भी आसरा का चीए थ हुमायु और मालदिव के दोनाइब जोगी तिर्थनाम कि स्तल्प मिलते हैं कॉन से तल्प ज्यादा खास मेरे जोगी तिर्थनाम के स्तल्प हुमायु कि और मालदिव के मुलाकाव 나f ह zachami ये दौनों मिलते हैं अब यहां कौन था राव कल्याणमल को यह बाद चची नहीं पची नहीं कल्याणमल बजु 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 की करना शेरसा सुरी करना और बुलु भाई सूने केक रहे हैं लोग तो आपसे में दोस्ती कर रहे हैं अब साथ दोनों मिलते हैं मालदेव दोनों तरफ से फस गया अब सेरसा सूरी का डर साफी था अब इसके बाद में नंबर अपना इसलिए हुमायू को सेनिक सहाइता नहीं दी और एक राजधरम छक्त्र धरम उसके तहट मालदेव को बंदी नहीं बना है परशन आए कि मालदेव ने हुमायू को बंदी क्यों नहीं बनाएं नहीं अपने धरम को देखा कि मैं मेरी शरण में आएवे वेक्ति को बंदी नहीं बनाऊंगा सेनिक सहाइता क्यों नहीं दी इधर से कत्रा था और इस प्रकार से हुमायू आता है वापस चला जाता है यह बात जब सेर सासुरी को पता चलती है टू सेरसासुरी दिल्ली से चड़ाई करता है दिल्ली से आगरा देते वे नारोल देते वे इधासे फतेपुर देते वे ़िटवाना देते वे पहुंट जाता है कहां मारवाड़ं और यह बात है पंद्रासो चुम्मालिस की कब की हैं पंद्रासो चुम्मालिस याद रखें अब सेरसा सूरी कहा ये का मारवाड में यानि मैं यू कह सकता हूँ सेरसा सूरी अब मारवाड में आ जाता है इधर से एक स्थान था जिसका नाम था सुमेल इधर से एक स्थान था जिसका नाम था गीरी गीरी के इंदर सेना इकटी होती है राव मालदेव की राव मालदेव की और सुमेल के इंदर सेना इकटी होती है किसकी सेर्शा सुरी की सेरसा सूरी की सेना सुमेल में इकट्टी होती है राव मालदेव की सेना गिरी में इकट्टी होती है इधर सेरसा सूरी के साथ विकारेर का राव को लेड मलता वेड़ता का विरम देव था क्यों थे चोंकि दौनों है माल देव के दुश्मन थें आम इत्रों गो और करेंगे हूँ कि यहां जब डौनों की सेना इकटी हो जाती हैं किदर मैं मिटा रहा है स्क्रीन सोट ले लेना ठीक है मिटा दो मिटा अब है साहर होता क्या है देखी और सेर्षा सूरी और आपके र पांच जनवरी के देरा चार जनवरी को डाल दिया जाता है याद रखना है गीरी और सुमेल जो इस्थान है इसी आधार पे इस युद्ध को क्या नाम दिया जाता है गीरी सुमेल का युद्ध प्रशना सकता है कि गीरी सुमेल का युद्ध किस के बीच लड़ा गया गिरी सुमेल का युद्ध राव माल्देव सेहरसा सुरी के बीच लड़ा गया सेहरसा सुरी ये पूरे प्रियास कर लेता है लेकिन इसके चारू तरप से जब इघर जाता है पता नहीं किस प्रकार से इसको विजित किया जाएगा तब यह क्या करता है चल कपट से चल कपट की नितिवा यह निति कौन अपनाता है सेवसा सुरी जैसे माल लेते हैं इदर से आपका पूरा का पूरा ऐसे माल लो आपके यह किसका है सूरी वाला है यह किसका है माल देवाला है अब यहां माल देंगे दो सेना पती जिसमें एक का नाम था जेता एक का नाम था कूपा अब सूरी ने सोचा ऐसे तो फार पड़ेगी नहीं तो सेहर सा सूरी ने इन दौनों के तंबू में दस अजार उपे यहां पहुँचा दिये दस अजार उपे यहां पहुँचा दिये इनको पता नहीं है ना जेता को पता है ना कूपा को पता है इन दौनों के पास यह फेसे पहुँचा के फिर सूरी समाचार देता है इधर समाचार पहुँचाता ह कि आपके विश्वस्त जो सेनिक हैं, आप वो विश्वस्त सेनिक आपसे दगा कर रहे हैं, अब वो आपके सेनिक नहीं रहे, उन्होंने तो आपके साथ दगा कर दिया और दस-दस अजार रुपे ले लिए, राव मालदेव सोचता है, इसा नहीं हो सकता, राव मालदेव जब घटना की जाच करवाता है, तो दौनों के तम्वों में दस-दस अजार रुपे मिल जाता है, दौनों के तम्वों में जब दस-दस अजार रुपे राव मालदेव देखता है, उसकी आखे फटी की फटी र राम मालदेव चार जनुवरी की रात्री को यहां से निकल जाता है इसका प्लान पास जैसे ही सुभा होती है जेता और कूपा ने देखा यह हमारे उपर अमिट कलंक लग गया गद्दारी का अब नहीं छोड़ने वाले जेता और कूपा की सेरा सुभा होते ही तोट पड़ती है कौन सी सेना के उपर सेरसा सुरी की सेना के उपर और मैं कह रहा हो दोपर के एक बज़े तक दोपर के एक बज़े तक सेता और कूपा की सेना से सेरसा सुरी के और खान को एक के बाद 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 एक को मार सभी को मत के घाट उतार दि वीर्वति को फ्राप्त हो जाते हैं और किसी भी प्रकार से दोपैर में जब नमाज का टाइम होता है तब सेरसा सुरी युद्रोग के पर प्राधना गरता है कि किसी भी प्रकार इस युद्ध को जीता जाए जब ये युद्ध बड़े ही अपन कहें बड़ी कठिनाई से सेर पड़ती है कि मैं एक मुठी भरवाजने के लिए पूरे हिंदुस्तान की सहाधत को बिड़ता कि जोधपूर को बड़ा चेत्र नहीं था एक मुठी भरवाजने के लिए पूरे हिंदुस्तान की सहाधत को बिड़ता ये सूरी कहता है इतना प्रभाव सालीव था इतना इन पर्षा सूरी का जौतपूर पर अधिकार हो गया अब कहें यहां का मुख्य किस वेक्ति को सौपा तो खवास खांको खवास खांको सौपा और खुद चला गया अगले भी साल 1545 इस्वी में याद रखेंगे एक प्रक्षे पात उग्का उग्का नम का उक्का नम का एक प्रक्षे पास्त्र था इसको चलाते समय कालेंजर भियान के दोरान सेर्शा सुरु की बारुत के डेर में आगले लगना से मौत हो जाती वो मर गया मालदेव वापस जिन्दा हो गया वो मरा मालदेव वापस आते हैं और जोत्पूर में धिकार कर लेते हैं 15 245 के इंदर उसका मरना मालदेव का वापस आना अधिकार करना तब तक लिए मालदेव का थे तब तक के लिए मालदेव सिवाणा में तो इस प्रकाल गिली सुमेल का युद्ध लड़ा जाता है 5 जनुवरे 1546 कई जिगा आपको 4 जनुवरे मिलेगा लेकिन 4 जनुवरे को को निकल जाते हैं मालदेविया से और 5 जनुवरे की सुभई युद्ध लेड़ा जाता है जेदा और पूंपाइम्रिम्रेति को प्राप्त हो जाते हैं सेरसा सुरी की क्या होती है इसमें जीत होती है और उसी जीत के एगले वरसी उसकी मोत हो जाती है तो जादा कोई लंब इसको बढ़ाएं और पिसले दिनों में आप लोग दिरे दिरे अपने प्रिवार को बढ़ाई रहें एक से सुरू कि अपने प्रिवारा साधी चार हजार लोग तो पहुंच चुक है मैं चाहता हूं इस साधी चार हजार के संक्या जल्दी ही 10,000 तक पहुंचे जल्दी से जल्दी आप अधिक से दिक लोगों को सेर करें और पहले बार विजिट करें तो सब्सक्राइब करें जे जे भार अच्छा कंटेंट आपको इसी प्रकार मिलता रहेगा